Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you. चलो दोस्तों, आपने जो है यहाँ पे आ, हमारा चैप्टर वाइज Chart Revision जो था जीएसटी का, इसमें EXEMPTION का पहला सेशन कर लिया था और हमने इसमें ओके यहाँ पे ट्रांसपोर्ट सेक्टर तक सारे EXEMPTIONS कर लिए थे। ओके, तो चलिए आगे के EXEMPTIONS अभी कवर कर लेते हैं और EXEMPTION ये टॉपिक को ख़त्म करते हैं। ओके, बस इसके बाद आपको जो है क्वेश्चन या डिस्कशन पहले सेल्फ ट्राई करना है। अगर कहीं यहाँ पे आपको दिक्कत जाती है तो मैं क्वेश्चन या डिस्कशन रिकॉर्ड करके अपलोड भी कर रहा हूँ। तो चलिए आप जो है ओके हमारे शेड्यूल के हिसाब से चल रहे होगे। हाँ, मैं आपको ये बता दूं कि मिशन संभव का जो शेड्यूल मैंने आपके लॉगिन में दिया है, आ, थोड़ा बीच में एक दो दिन गैप होने की वजह से शेड्यूल थोड़ा एक दो दिन से डिस्टर्ब हुआ है, लेकिन मैं आगे इसको कवर कर लूँगा तो आपका शेड्यूल के हिसाब से ओके अच्छे से यहाँ पे प्रॉपरली हो जाएगा। चलिए, कोई अगर ये रिवीजन वीडियो पहली बार देख रहा होगा तो दोस्तों okay mission Sambhav chapter wise chart revision for CA CMA and CS final आपको ये कैसे सब्सक्राइब करना है और इसका आपको अपडेटेड चार्ट मटेरियल कैसे मिलेगा, इसके लिए डिस्क्रिप्शन में जो है मैंने यहाँ पे आपको सारी प्लेलिस्ट दे दी और इसके सारे पहले के रिवीजन दे दिए, as well as questionnaire discussion के भी प्लेलिस्ट मैंने आपको दे दिए, साथ साथ में अमेंडमेंट्स भी आप उसमें देख लोगे। तो डिस्क्रिप्शन जरूर देखिएगा। और आपको एक बात मैं बता दूं यहाँ पे कि आपको कैसे सब्सक्राइब करना है मिशन संभव की इस रिवीजन के लिए, क्योंकि ये लेक्चर तो यूट्यूब पे फ्री है पर इसका मटेरियल कंटेंट और कैसे आपको मिलेगा, तो इसके लिए मैंने मेरा पहला लेक्चर जरूर देखिएगा जिसमें मैंने पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है। ओके, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा कि आपको कैसे सब्सक्राइब करना है हमारे वेबसाइट पे www.vsmartacademy.com पे। दूसरा दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि Telegram ग्रुप की लिंक जरूर ज्वाइन कीजिएगा। आपके लॉगिन में मैंने Telegram ग्रुप की लिंक दिया हुआ है। ओके, जो भी स्टूडेंट्स उस Telegram ग्रुप की लिंक में ज्वाइन करेगा, मैं बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स उस ग्रुप में देते रहूंगा जो आपको एग्जाम के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। सो दोस्तों यहाँ पे आपको Telegram लिंक कैसे मिलेगी, तो Telegram link specially mission Sambhav 2.0 अगर आप सर्च करोगे तो वो मिल जाएगा। अदरवाइज ओके आपको जो मिशन संभव 2.0 की Telegram लिंक, जैसे आप इस आ, यहाँ पे मिशन संभव के लिए सब्सक्राइब करोगे, आपका हमारे वेबसाइट पे लॉगिन क्रिएट हो जाएगा और लॉगिन में स्टडी ग्रुप की लिंक दी गई है, वो स्टडी ग्रुप की लिंक आप जरूर देखिएगा, आप Telegram ग्रुप लिंक से ज्वाइन हो जाओगे। तो चलिए आज का रिवीजन स्टार्ट करते हैं और आज का रिवीजन हमारा जो होगा okay about yes mission Sambhav का। ओके आ, ये जो ट्रांसपोर्ट सेक्टर तो हमने कंप्लीट किया था, चलो आगे का डिस्कस करते हैं। चलिए तो अब आते हैं बेटा हमारे EXEMPTION पे, renting of immovable property. Renting of immovable property इस EXEMPTION पे आते हैं, ठीक है। Renting of immovable property. Okay, मजा आ रहा है रिवीजन में आपको? यस और नो? एकदम कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस आ गया। वेरी गुड वेरी गुड बेटा। चलो।
Renting of immovable property. चलो ये EXEMPTION आपको समझा देता हूँ। अ, देखो क्या हुआ यहाँ पे, EXEMPTION क्या है, आ, ये चार्ट आपको ड्रॉ करना होगा तो स्क्रीनशॉट ले लेना बाद में, ओके, अदरवाइज इससे समझ लो। अगर आप रेंटिंग पे देते हो, और रेंटिंग किसका देते हो, रेसिडेंशियल ड्वेलिंग का। रेसिडेंशियल ड्वेलिंग का मीनिंग वैसे तो नहीं दिया हुआ है, लेकिन अगर हम इसको डिक्शनरी मीनिंग ले और पुराने सीबीआईसी की क्लैरिफिकेशन देखें तो <clears throat> रेसिडेंशियल ड्वेलिंग मतलब आपका रैन बसेरा, जहां आप ओके, अ, जो ऐसा, अ, फ्लैट हुआ, हाउस हुआ, बंगलो हुआ, हॉस्टल हुआ, पीजी हुआ, टेंट हुआ, okay, accommodation use for residence for long term use. Okay, residential मतलब आप जहां बसेरा करोगे, टेम्पररी नहीं है, वेल करोगे, जहां रहोगे, ओके, उसको रेसिडेंशियल ड्वेलिंग कहा जाता है। ओके, एंड जहां मंथली बेसिस पे रेंट देते हो ग्यारह महीने का या एक लॉन्ग टर्म तीन महीने छह महीने का कॉन्ट्रैक्ट होता है, उसको रेसिडेंशियल ड्वेलिंग करते हैं। इंडिया में कोई भी अगर residential dwelling, flat, house, bungalow rent पे देता है, रेंट पे देता है फॉर यूज ऑफ रेसिडेंस, ध्यान सुनिएगा, फॉर यूज ऑफ रेसिडेंस, ये सेकंड कंडीशन है, रेसिडेंस के लिए देता है तो वो केस में EXEMPTION मिलेगा। अब देखो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आपने अपना फ्लैट ऑफिस पर्पस के लिए दे दिया, आपका बंगलो, आपका पैलेस आपने कमर्शियल पर्पस के लिए दे दिया, तो वो सिचुएशन में आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। रेसिडेंस के लिए जाएगा तो ही EXEMPTION होगा। लेकिन इसमें दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर ये वो कह रहे use for residence other than registered person, मतलब क्या, अगर आपने, अ, अदर देन रजिस्टर्ड पर्सन को दिया, सुनिए, आपने अगर अदर देन रजिस्टर्ड पर्सन को दिया तो ही एग्जाम। इसका मीनिंग क्या आता है? इसका मीनिंग ये आता है कि अगर आपने ये रजिस्टर्ड पर्सन को दिया तो टैक्सेबल है और वो केस में रिवर्स चार्ज है। अगर आपको रिवर्स चार्ज याद होगा तो रेसिडेंशियल ड्वेलिंग अगर आपने रजिस्टर्ड पर्सन को दिया तो रिवर्स चार्ज में रजिस्टर्ड पर्सन लायबल होगा। रजिस्टर्ड पर्सन को दिया मतलब क्या? मतलब आपका इनवॉइस बी टू बी बना, सुनिए, आपका इनवॉइस बी टू बी बना और बी टू बी के इनवॉइस में आपने जो है कस्टमर को के यहाँ पे दिया, जैसा कोई कंपनी को दिया, गेस्ट हाउस के लिए दिया, या फिर कोई फर्म दिया, एच यू एफ को दिया जिसके पास जीएसटी रजिस्ट्रेशन नंबर है, तो वो सिचुएशन में यहाँ पे रिवर्स चार्ज में जीएसटी आएगा। नाउ दोस्तों अब इंपॉर्टेंट क्या है? इंपॉर्टेंट है कि सर क्या जब हम होटल में भी रुकते हैं तो क्या होटल में जो रूम रेंट लगता है उस पर जीएसटी आएगा कि उस पर आएगा? Because they are not residential dwelling, it does not includes hotel, inn, guest house, lodge or campsite like where the amount charged on daily basis. In short, residential dwelling मतलब एक लॉन्ग टर्म यूज का होना चाहिए। अगर आप होटल में रुक रहे हो, कैंप में, लॉज में, इन में, तो वहाँ ड्वेल नहीं होते हो, वहाँ आपका रैन बसेरा नहीं है, वो टेम्पररी रुकते हो, तो होटल रूम पे जीएसटी आ जाएगा। हम किसकी रेंटिंग की बात कर रहे हैं? रेसिडेंशियल ड्वेलिंग की बात कर रहे हैं। ओके, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था रेसिडेंशियल ड्वेलिंग से रिलेटेड। और अनरजिस्टर्ड को दिया तो एग्जाम्प्ट है, रजिस्टर्ड को दिया तो टैक्सेबल है। इसमें क्लैरिफिकेशन भी था और वो एक क्लैरिफिकेशन था, under this entry registered person is proprietor, proprietary concern and rent residential dwelling on his own account. अब इसका मतलब क्या है, थोड़ा हम एनालिसिस करते हैं। और एक चार्ट मैंने एक मास्टर चार्ट बनाया, अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हो, अगर पहले वाले चार्ट का लेना हो तो आप ले सकते हो, अगर आपको चाहिए तो आप स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट।
चलो अब यहाँ पे एक दूसरा चार्ट ले लेते हैं जो रेंटिंग सेक्टर, यानी पूरे रेंटिंग सेक्टर में कहाँ टैक्सेबिलिटी है और कहाँ EXEMPTION है। अगर आपको रेंटिंग सेक्टर का क्वेश्चन आ गया तो ये चार्ट में आपका बहुत कुछ कवर हो जाएगा। पहले तो लेते हैं रेंटिंग ऑफ रेसिडेंशियल ड्वेलिंग, उसका एक चार्ट ले लेते हैं। Okay, renting of residential dwelling में क्या है, अगर अब सुनिए स्टेप बाय स्टेप चलिए। Renting of residential dwelling registered person को दिया और अनरजिस्टर्ड पर्सन को दिया। अगर renting of residential dwelling unregistered को दिया, मतलब बी टू सी में दिया, अगर ये अनरजिस्टर्ड को जो दिया रेसिडेंस पर्पस के लिए दिया होगा तो एग्जाम, सुनिए अनरजिस्टर्ड को दिया और रेसिडेंस पर्पस के लिए दिया होगा तो एग्जाम। सर अगर मैंने अनरजिस्टर्ड को दिया पर वो ओके कमर्शियल पर्पस के लिए दिया, अभी मेरा एक स्टूडेंट है, मेरा एक फ्लैट खाली था और रियल केस है, मेरा एक फ्लैट खाली था, फ्लैट था, फ्लैट रहने ओके अकोमोडेशन जो रहने के लिए बनाया गया था। अब वो स्टूडेंट आया, वो मेरे पास आया कि सर ओके मेरा नया नया अभी स्टार्ट हुआ, अभी सीए बना बनाऊँ सर, क्या मुझे आपके फ्लैट, आपका जो फ्लैट है वह वो यूज़ करने मिल सकता है for office purpose, for office purpose. अब वो अनरजिस्टर्ड, उसका टर्न ओवर बीस लाख भी क्रॉस नहीं हुआ है, तो मैंने कहा कोई बात नहीं ले ले ओके, और मैंने उसको एक मिनिमम रेंट पे दिया, वैसे भी खाली पड़ा था तो मैंने उसको दे दिया। अब समझ लो मैंने दिया अनरजिस्टर्ड को ओके, लेकिन रेसिडेंस के लिए नहीं दिया, कमर्शियल पर्पस के लिए दिया, ऑफिस के लिए दिया, व्हाट एवर इट मे बी, तो फिर वो टैक्सेबल होगा। EXEMPTION कहाँ है? EXEMPTION है अगर आपने अनरजिस्टर्ड को दिया और रेसिडेंस पर्पस के लिए दिया तो EXEMPTION है। समझा क्या? समझा होगा तो ठोको लाइक वन टाइप करो ओके। तो यहाँ पे दूसरा दूसरा ओके, तो यहाँ पे आपने रेसिडेंशियल ड्वेलिंग या आरडी का मतलब रेसिडेंशियल ड्वेलिंग, रेसिडेंशियल ड्वेलिंग आपने रजिस्टर्ड पर्सन को दिया। अब रजिस्टर्ड पर्सन में भी अब मैं दो पार्ट कर रहा हूँ। रजिस्टर्ड पर्सन, अब उन्होंने एक एक्सेप्शन डाला हुआ है, ये एक्सेप्शन याद रखना। अगर रजिस्टर्ड पर्सन प्रोप्राइटर होगा, बोलो मेरे साथ, अगर रजिस्टर्ड पर्सन कौन होगा? प्रोप्राइटर होगा, और वो आपका फ्लैट ले रहा है पर वो अपने पर्सनल कैपेसिटी में ले रहा है, मतलब हाँ जैसे आ, समझ लो आपने जीएसटी रजिस्ट्रेशन लिया as a proprietor, as a proprietor, और आप फ्लैट रेंट पे ले रहे हो पर पर्सनल कैपेसिटी में ले रहे हो, बिजनेस पर्पस के लिए नहीं ले रहे हो। Okay, you are using for personal capacity, okay, and renting on his own and not for business, मतलब आप खुद के लिए ले रहे हो, ठीक है, आपके नाम का जीएसटी नंबर है पर आप खुद के लिए ले रहे हो, किसी और के लिए नहीं ले रहे हो, पर्सनल कैपेसिटी में ले रहे हो, तो वहां EXEMPTION है, वहां EXEMPTION है। ये एक्सप्लेनेशन है EXEMPTION का, ये पॉइंट याद रखना, यहाँ पे सवाल पूछा जा सकता है, पर्सनल कैपेसिटी में लिया, ओके। लेकिन अगर अगर आप रजिस्टर्ड पर्सन हो और आपने पर्सनल कैपेसिटी में नहीं लिया, आपने बिजनेस पर्पस के लिए लिया, ओके, यानी पर्सनल कैपेसिटी छोड़ के आपने कोई भी पर्पस के लिए लिया, तो उसका इंटरप्रिटेशन यहाँ आता है कि आपने बिजनेस पर्पस के लिए लिया होगा, ओके, तो ऐसे केस में यस यहाँ टैक्स आएगा और यहाँ EXEMPTION नहीं मिलेगा और यहाँ पे रिवर चार्ज में टैक्स आएगा। ओके, ये समझा क्या बेटा? जितने भी स्टूडेंट कनेक्टेड है जोर से बोलो यस सर समझ में आया।
ओके, तो यहाँ पे जो भी अभी लाइव देख रहे होगे या फिर जो बाद में यहाँ पे देखेंगे, लाइक करना मत छोड़ना और अपनी कमेंट जरूर देना। ओके, तो यहाँ तक ये समझ में आया तो टू टाइप करो फटाफट। तो ये था renting of residential dwelling to a registered person. Okay, अब ये जो पूरा डिस्कशन देखा हमने, ओके, अनरजिस्टर्ड को दिया, रजिस्टर्ड को दिया, रजिस्टर्ड में प्रोप्राइटर होगा तो EXEMPTION मिल जाएगा, पर्सनल कैपेसिटी में नहीं तो टैक्सेबल होगा और वो रिवर्स चार्ज में होगा। ये तो हमने रेंटिंग ऑफ रेसिडेंशियल ड्वेलिंग देखा, पर समझ लो मैंने ओके मेरी कमर्शियल प्रॉपर्टी रेंट पे दी, like a shop, warehouse etcetera, क्या वो टैक्सेबल है? वो टैक्सेबल है और वो फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल है। मतलब मैं अपनी शॉप रेंट पे देता हूँ, मैं अपना ऑफिस रेंट पे देता हूँ, ड्वेलिंग नहीं, ड्वेलिंग नहीं, ऑफिस रेंट पे देता हूँ तो फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल है। I hope you understood. Okay, देखो रिवर्स चार्ज एक ही जगह लगता है। रिवर्स चार्ज जब पढ़ोगे ना, ऐसा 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 होगा तो रिवर्स चार्ज, नहीं तो forward. For example residential dwelling होगा, रजिस्टर्ड को दिया होगा, अदर देन प्रोप्राइटर होगा तो रिवर्स। इवन रेसिडेंशियल ड्वेलिंग होगा और आपने अनरजिस्टर्ड को दिया होगा और कमर्शियल के लिए दिया होगा तो यहाँ पे भी फॉरवर्ड लगेगा। ओके, यहाँ ऐसा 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 होगा तो ही रिवर्स, अदरवाइज फॉरवर्ड। तो ऐसे केस में कमर्शियल प्रॉपर्टी आपने रेंट पे दी तो फॉरवर्ड चार्ज लगेगा। ये तो था ओके यहाँ पे रेंटिंग सेक्टर। और बताता हूँ रेंटिंग सेक्टर में कहा, अगर आपको याद होगा तो हमने देखा था renting of room precincts of religious place. Okay, temple के आजू बाजू जो प्रिसिंक्स होता है वो रेंट पे देते हो तो वो, वो उसमें अगर रूम रेंट पे देते हो तो अप टू वन थाउजेंड एग्जाम्प्ट है। Okay, per day one thousand per day उसके ऊपर टैक्सेबल है। तो हम रेंटिंग सेक्टर डिस्कस कर रहे हैं तो वो भी एक रेंटिंग है। Okay, renting of room in hospital, अगर अगर रेंटिंग की बात है तो हमने एक और एक पैरामीटर देखा था हॉस्पिटल वाला। अगर आपको हॉस्पिटल वाला याद होगा तो रेंट हॉस्पिटल में अगर रूम रेंट पे दिया अप टू रुपीज वन थाउजेंड होगा तो exempt. Okay, rent more than one thousand होगा तो वो टैक्सेबल होगा other than ICU, ICCU and etcetera. And very important part, hotel inn guest house lodge में अगर रेंट पे होगा ओके तो वो रेसिडेंशियल ड्वेलिंग नहीं माना जाएगा और फुल्ली टैक्सेबल होगा। ये कंप्लीट चार्ट है, आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हो ये कंप्लीट चार्ट का और आपने बना लेना। पर ये रेंटिंग सेक्टर का पूरा कंप्लीट चार्ट है, इसमें पूरा रेंटिंग सेक्टर कवर हो जाता है, कहाँ टैक्सेबिलिटी आएगी, कहाँ EXEMPTION होगा, ये सब कुछ इसमें आ जाएगा। मजा आया होगा तो एमजेड एमजेड टाइप करो। ओके, मजा आया होगा तो एमजेड एमजेड टाइप करो। चलो डन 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 डन। चलिए चलो, ये था पूरा रेंटिंग सेक्टर जो हमने यहाँ पे कंप्लीट किया। उसके बाद में renting of immovable property sector, banking and financial sector. भाई साहब जब ये आप जीएसटी में छोटे थे ना, पहले दिन से मैं आपको पढ़ाता हूँ कि सर्विस की एक डेफिनेशन है, और सर्विस की एक डेफिनेशन क्या डेफिनेशन है, अगर ओके सर्विस मतलब anything other than goods, money and securities.
लेकिन separate consideration charge for use of money, I repeat, separate consideration charge for use of money, मतलब आपने अगर किसी को लोन दिया, पैसा यूज करने दिया, एडवांसेस यूज करने दिया, उसका सेपरेट कंसिडरेशन इंटरेस्ट लिया, या डिस्काउंटिंग, या डिस्काउंटिंग का मतलब कैश डिस्काउंट वगैरह नहीं, या डिस्काउंटिंग का मतलब चेक डिस्काउंट लिख देना वहां पे, डिस्काउंटिंग का मतलब cheque discount, promissory note discounting, bill of exchange discounting, वो भी एक तरह का इंटरेस्ट होता है, अर्ली डिडक्शन ऑफ इंटरेस्ट होता है, आपको याद होगा, तो वो अर्ली डिडक्शन ऑफ इंटरेस्ट माना जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे वो सेपरेट कंसिडरेशन जो आप चार्ज कर रहे हो, ओके, वो इंटरेस्ट है तो service because use of money का है, बट यहाँ एग्जम्प्टेड है। और मैंने ये बहुत पहले पढ़ाया था, याद आ रहा है आपको? यस। तो देखो यहाँ पे वो क्या कहते हैं, ओके, ये EXEMPTION क्या कहता है, अगर आपने डिपॉजिट्स दिए होंगे, किसी को भी लोन दिया होगा, बैंक को दिया होगा, अनसिक्योर्ड लोन दिया होगा, व्हाट एवर इट मे बी, डिपॉजिट लोन और एडवांसेस या बैंक ने दिया होगा, जिसका आपको इंटरेस्ट और डिस्काउंटिंग, ओके ओके, जिसका इंटरेस्ट और डिस्काउंटिंग जो है, ओके, ये फॉर कंसिडरेशन है, तो वो सिचुएशन में जहां तक है आ, उसका इंटरेस्ट एग्जम्प्ट रहेगा, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट याद रखना, okay, credit card services, except credit card services. मैं फिर से सबको बता देता देना चाहता हूँ कि डिस्क्रिप्शन में मैंने सारी प्लेलिस्ट दी हुई है क्वेश्चनर की, अमेंडमेंट्स की, हमारे चैप्टर वाइज चार्ट रिवीजन की, वो डिस्क्रिप्शन जरूर देखिएगा, आपको सब कुछ मिल जाएगा। और आपके पास मेरा बुक होगा तो क्यूआर कोड भी उसमें दिया हुआ है क्वेश्चनर डिस्कशन का। ओके, आई होप आपको अब ये सवाल नहीं होगा। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए, इंटरेस्ट और discounting on extending loan advances और डिपॉजिट, ओके, एक्सेप्ट क्रेडिट कार्ड, तो वो जो है एग्जम्प्ट रहेगा। दूसरा, परचेस और सेल ऑफ फॉरेन करेंसी। अगर फॉरेन करेंसी का जो कमीशन लिया जाता है, फॉरेन करेंसी सेल और परचेस हो रही है अमोंग्स बैंक, अमोंग्स डीलर या अमोंग्स ऑफ बैंक और डीलर, तो ये एग्जम्प्ट है, ये एग्जम्प्ट है। हाँ हाँ, पर किसमें? अमोंग्स बैंक में, अमोंग्स डीलर में, अमोंग्स बैंक और डीलर में। अगर बैंक टू कस्टमर होगा, डीलर टू कस्टमर होगा, तो वो केस में वो टैक्सेबल होगा। आई होप यू अंडरस्टूड। तो चलिए अब देखो, बैंकिंग सेक्टर का जब भी क्वेश्चन आया तो ध्यान रखना, बैंकिंग सेक्टर में बस इतनी ही सर्विस एग्जम्प्ट है। आई रिपीट, बैंकिंग सेक्टर में बस इतनी ही सर्विस एग्जम्प्ट है, इसके अलावा बाकी सारी सर्विसेज टैक्सेबल होगी, इसके अलावा बाकी सारी सर्विसेज टैक्सेबल होगी। उसके बाद में सर्विस ऑफ एक्वायरिंग बैंक, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पढ़ना हो तो पढ़ लेना। ओके, उसके बाद में प्रधानमंत्री जनधन योजना में अगर सेविंग अकाउंट डिपॉजिट होगा तो ठीक है, आपको पढ़ना होगा तो पढ़ लेना, keep in priority C. Okay, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो चलो, ये तो इस तरह से हमने बैंकिंग सेक्टर जो है यहाँ पे देख लिया, कंप्लीट कर लिया। उसके बाद में बैंकिंग सेक्टर के बाद।
अब आ जाइए आप नीचे, EXEMPTION इन educational सेक्टर। आपके एग्जाम के लिए ये सेक्टर बड़ा इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़ के जाना। educational सेक्टर, ओके, ये अच्छे से पढ़ के जाना। अब देखो, अगर आपकी educational इंस्टीट्यूशन होगी, आई रिपीट, आपकी एज-, एज-, educational इंस्टीट्यूशन होगी, ओके, अब educational इंस्टीट्यूशन होगी तो इसको दो वे में EXEMPTION दी है, service provided by and service provided to. Okay, service provided to. ये जो educational इंस्टीट्यूशन है ये सर्विस देगी और ये सर्विस लेगी। तो अब देखो वो क्या कहते हैं, educational इंस्टीट्यूशन यानी क्या, pre school and higher and secondary school. Okay, India की सारी स्कूल, प्री स्कूल और higher and secondary school, public हो, प्राइवेट हो, इंटरनेशनल हो, वो educational इंस्टीट्यूशन मानी जाएगी। या कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज और institution providing education for obtaining qualification recognise by law, या इंडिया का कोई भी कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज जिसको रिकॉग्नाइज किया गया है, या इंस्टीट्यूशन इंक्लूडिंग हमारी C A, C M A, C S institution जिनको रिकॉग्नाइज किया गया है फॉर प्रोवाइड, हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, जिनको रिकॉग्नाइज किया गया है for providing education for obtaining qualification and that qualification also recognise by law. दो रिकॉग्नाइजेशन जरूरी है। पहला रिकॉग्नाइजेशन, ओके, तो पह-, पहला रिकॉग्नाइजेशन क्या है, तो पहला रिकॉग्नाइजेशन है कि वो जो, जो भी एजुकेशन दे रहा है, ओके, जो भी एजुकेशन दे रहा है कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, इंस्टीट्यूशन, वो भी ऑथराइज चाहिए, रिकॉग्नाइज चाहिए, और जो क्वालिफिकेशन दिया जा रहा है वो भी रिकॉग्नाइज चाहिए, और recognise by Indian law, not by foreign law. Okay, recognise by law का मतलब recognise by Indian law, not by foreign law. Approved vocational courses of NCVT और एनसीवीटी। ओके, सो बहुत सारे, अ, यहाँ पे आईटीआई कोर्सेस है of NCVT, SCVT, national council vocational okay training courses या state council vocational training courses. तो एनसीवीटी और एनसीवीटी के एम्प्लॉय, अ, यहाँ पे एम्प्लॉय स्किल, अ, प्रोग्राम्स होते हैं उनके। तो अप्रूव्ड वोकेशनल कोर्सेस, और मैं आपको कहूँ क्या, बस इतना याद रखना, अप्रूव्ड वोकेशनल कोर्सेस आपको एनसीवीटी दिखा या एससीवीटी दिखा, नेशनल काउंसिल वोकेशनल, अ, ट्रेनिंग या स्टेट काउंसिल दिखा, तो बस समझ जाना कि वोकेशनल कोर्सेस रिकॉग्नाइज है। और लास्ट वाला वो क्या कहते हैं, सेंट्रल या state educational board. Okay, central और state educational board to the extent of conduct of examination to the student, यानी जो ये एसएससी बोर्ड होता है या सेंट्रल बोर्ड होता है, सीबीएसई बोर्ड, ओके, इनकी उतना ही पार्ट जो वो एग्जाम लेते हैं, उतना ही पार्ट जो वो एग्जाम लेते हैं, तो ये चार ईआई माना जाएगा, educational इंस्टीट्यूशन माना जाएगा, और इन चार लोगों को ही EXEMPTION है, इसके अलावा और किसी को EXEMPTION नहीं है। The above EXEMPTION available only for supply service, supply of service if educational institution supplied the goods.
Supply the goods to student like stationery. हाँ, ये थोड़ा मैं बाद में लेता हूँ, ये बाद में लेता हूँ। तो ये चार ही सर्विसेज को EXEMPTION है। अगर कोई प्राइवेट ट्यूशन क्लासेस ले रहा है तो प्राइवेट ट्यूशन क्लासेस को कोई EXEMPTION नहीं है। ओके, वो ईआई में आना चाहिए तो EXEMPTION है। EXEMPTION क्या है? EXEMPTION मेनली दो EXEMPTION है। ओके, यहाँ पे दो EXEMPTION है। पहला, एनी सर्विस, कोई भी service, okay, supplied to student, faculty और स्टाफ, कोई भी सर्विस दो, anything provided to student, faculty और स्टाफ तो एग्जाम्प्ट है, like education fees, lab charges, transportation, catering और whatever the service provided. पर सर्विस किसको होनी चाहिए? स्टूडेंट को होनी चाहिए, फैकल्टी को होनी चाहिए, स्टाफ को होनी चाहिए, तो एग्जाम्प्ट है। और service by way of conduct of examination against entrance fees, मतलब बहुत सी बार आई I am Ahmedabad वगैरह हुआ, एंट्रेंस एग्जामिनेशन लेता है, तो अगर कोई कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज एंट्रेंस एग्जामिनेशन लेती है, ओके, तो उसकी जो एंट्रेंस फीस है वो एग्जाम्प्ट रहेगी। ओके, तो ख्याल रहे, ओके, दो ही EXEMPTION इनको मिलेगा if they provide service provided by the educational institution. एक तो एनी सर्विस को बहुत बड़ा है, कोई भी सर्विस स्टूडेंट, फैकल्टी और स्टाफ को दिया जाए, और दूसरा एंट्रेंस एग्जामिनेशन लिया गया जिसका एंट्रेंस फीस चार्ज किया गया, एग्जाम्प्ट है। इसके अलावा अगर ये ईआई बाकी कोई भी सर्विसेज देता है तो टैक्सेबल। अब इसके अलावा कोई भी सर्विस देता है मतलब any service provided to person other than student, faculty और स्टाफ, स्टूडेंट, फैकल्टी और स्टाफ छोड़ के बाकी किसी को भी सर्विस दिया तो टैक्सेबल। एग्जाम्पल के तौर पे auditorium of school given to other, given to others for seminar, placement services to corporate sector, franchisee services, okay, बहुत सी बार स्कूल फ्रेंचाइजी देती है, एंड नंबर ऑफ सर्विसेज। इसके अलावा कोई भी सर्विसेज वो अगर देता है तो उसके केस में टैक्स आएगा। स्टूडेंट, फैकल्टी और स्टाफ और एंट्रेंस फीस में टैक्स नहीं आएगा। समझा क्या? समझा होगा तो जोर से वन टाइप करो, समझा होगा तो जोर से वन टाइप करो। वेरी गुड। ओके, तो ये हमने देखा regarding to educational services provided by educational institution. तो आप जब ये EXEMPTION पढ़ोगे तो सबसे पहले who should be EI, EI कौन वो देख लेना। उसके बाद में ईआई में ये जो है यहाँ पे कौन सी सर्विस एग्जाम्प्ट है, कौन सा टैक्सेबल है। ओके, प्राइवेट कोचिंग क्लासेस को EXEMPTION नहीं है, पर ख्याल रहे ये EXEMPTION सिर्फ सर्विस को है, यानी अगर स्कूल कॉलेजेस वगैरह सर्विस देती है बाय वे ऑफ एजुकेशन तो उसको EXEMPTION है। ओके, तो अब यहाँ पे अगर स्कूल कॉलेजेस सर्विस नहीं गुड सप्लाई करती है, गुड सप्लाई मतलब स्टेशनरी सप्लाई कर रही है, यूनिफॉर्म सप्लाई कर रही है, तो उसको EXEMPTION रहेगा क्या? नहीं, ये EXEMPTION गुड्स का नहीं है। ओके, ये EXEMPTION गुड्स का नहीं है, ये EXEMPTION सर्विस का है। I hope you understood, I hope you understood. Okay, उसके बाद में नेक्स्ट अगर हम देखें तो ये था service provided by educational institution, by educational institution. उसके बाद में हम सेकंड देख रहे हैं service provided to educational institution. हाँ, ओके, ये जो educational इंस्टीट्यूशन कुछ सर्विसेज लोगों से लेगी तो उनको भी EXEMPTION दिया गया। अब कुछ सर्विसेज लोगों से लेगी तो उसको EXEMPTION क्या दिया है, तो देखो ये थोड़ा केयरफुली लर्न करके जाना, आई रिपीट, ये थोड़ा केयरफुली लर्न करके जाना।
अगर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ स्टूडेंट, फैकल्टी और स्टाफ, पहली बात तो ट्रांसपोर्टेशन, किसका ट्रांसपोर्टेशन? स्टूडेंट, फैकल्टी और स्टाफ का ट्रांसपोर्टेशन। अगर ये सर्विस होगी जो प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर दे रहा है, या कैटरिंग सर्विस होगी including mid day meal, anganwadi, anganwadi का मिड डे मील वगैरह, ओके, वो भी, तो कैटरिंग में मिड डे मील भी आ जाएगा। और security, cleaning and housekeeping service, ये तीन सर्विसेज किसी प्राइवेट पर्सन से स्कूल लेती है, और ये EXEMPTION सिर्फ पहले कैटेगरी को है, स्कूल को ही है। ये EXEMPTION only supply to school. School अगर ये तीन सर्विसेज लेती है तो एग्जाम, ओके, बाकी नहीं, बाकी नहीं। तो यहाँ ध्यान रखना, ओके, प्रॉब्लम ऐसा आ सकता है कि ये सर्विसेज कॉलेजेस ने ली, ये सर्विसेज यूनिवर्सिटीज में ली, नहीं, वहाँ EXEMPTION नहीं, स्कूल लेती है तो ही एग्जाम। दूसरा, दूसरा supply of online educational as a journals और periodical, online journals periodical subscribe किया गया और ये ऑनलाइन जर्नल्स और पीरियोडिकल कॉलेजेस लेता है, सुनिएगा, only supply to colleges universities recognise by law, यानी ये सेकंड कैटेगरी वाला लेता है तो ही एग्जाम, ओके, अदरवाइज नॉट। तीसरा, तीसरा यहाँ पे okay, service relating to admission to और कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन, मतलब क्या? Okay, service relating to admission और कंडक्ट ऑफ एग्जाम, एग्जामिनेशन कंडक्ट करने के लिए इवैल्यूएटर अपॉइंट किया गया, एग्जामिनर अपॉइंट किया गया, पेपर चेकर अपॉइंट किया गया, ओके, जो भी सर्विसेज एग्जाम पर्पस के लिए। हाँ, अब ये फिफ्थ नंबर का जो है, ओके, ये फिफ्थ नंबर का किसी ने भी ली हो, यानी exempt supply to all educational institution, ये ऐसा एरो बता दो, ये एरो बता दो कि ये जो एग्जाम्प्ट रहेगा फिफ्थ वाला, ये फिफ्थ वाला टू ऑल, सबके लिए एग्जाम्प्ट रहेगा, मतलब ये सर्विस एडमिशन, एडमिशन टू और कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन, ये सर्विस, अ, स्कूल वालों ने लिया, कॉलेजेस वालों ने लिया, अप्रूव्ड वोकेशनल कोर्स वालों ने लिया, या फिर यहाँ पे ओके, अ, बोर्ड ने लिया, तो सबके लिए EXEMPTION रहेगा। ये हमने देखा बेटा educational इंस्टीट्यूशन। लेकिन ये तो मैंने रिवाइज करवा दिया, आपका पूरा ब्रशअप करवा दिया एक अच्छे फॉर्मेट में, पर ओके मैं आपको कहूँगा कि ये EXEMPTION चैप्टर के जो जो मेन मेन EXEMPTION है एक बार रेगुलर मैथ भी पढ़ लेना और इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी सॉल्व कर लेना, ठीक है। अब उसके बाद में कुछ यहाँ पे सर्क्यूलर उन्होंने दिया है, ओके, एक है maritime training institute and their training course are approved by DG of shipping which duly recognized under provision of Merchant Act and therefore उनको EXEMPTION मिलेगा। यानी मैरीटाइम ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट होगा तो वो रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट मानी जाएगी, और वो रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट मानी जाएगी क्योंकि वो अंडर दिस एक्ट रिकॉग्नाइज है, तो वो अगर कोई educational सर्विस देगी तो EXEMPTION रहेगा। Definition of educational institute includes anganwadi. Anganwadi मतलब, अ, नर्सरी, प्री स्कूल होता है, and hence serving of food to anganwadi shall also covered under EXEMPTION whether sponsored by government और प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन। जो फूड दिया जा रहा है वो के वो आंगनवाड़ी को दिया जा रहा है, वो प्राइवेट दो या गवर्नमेंट दो, कोई भी दो, अगर कैटरिंग सर्विस, अगर कैटरिंग सर्विस फिर वो गवर्नमेंट की हो या प्राइवेट की हो, अगर स्कूल को दिया गया तो वो EXEMPTION में रहेगा।
Okay, following clarification also issued in respect of central and state board including NBE. Okay, तो नेशनल बोर्ड यहाँ पे एग्जामिनेशन, तो conducting entrance examination for admission to educational institution by charging fees, exam, entrance examination exempt होगा। Input service taken for conducting such entrance examination, किसी और से सर्विस ली फॉर कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन, वो एग्जाम्प्ट रहेगा। Accreditation of educational institution or professionals so as to authorize them to provide respective services, accreditation program taxable रहेगा। एग्जामिनेशन से रिलेटेड EXEMPTION होगा। ओके, लेकिन क्यों? क्योंकि पहला सर्विस तो any service provided to student exempt रहेगा। दूसरा सर्विस अगर हम किसी का कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन सर्विस लेते तो वो एग्जाम्प्ट रहेगा, पर एक्रेडिटेशन प्रोग्राम होगा तो वो टैक्सेबल होगा। In this way okay we have completed educational sector EI. EI हमने कंप्लीट किया। अगर आपको अच्छे से समझा होगा तो फटाफट ईआई टाइप करो, अच्छे से समझा होगा तो फटाफट ईआई टाइप करो। चलिए, तो एंटरटेनमेंट सेक्टर हमने कंप्लीट किया, अब सॉरी educational इंस्टीट्यूशन हमने कंप्लीट किया, पर रेगुलर बुक से थोड़ा इसको और अच्छे से पढ़ लेना। अगर इसमें समझ में आएगा तो अच्छी बात। I have tried my best to cover each and everything. चलो अब आ जाओ यहाँ पे एंटरटेनमेंट सेक्टर। अब देखो यहाँ एंटरटेनमेंट सेक्टर में सारे एग्जाम्पशंस मैंने एक चार्ट पे कवर कर ली है। ओके, पहला exemption service, okay service by way of performance, okay service by artist in folk और क्लासिकल, इन फोक या क्लासिकल फॉर्म फॉर म्यूजिक। मतलब अगर कोई आर्टिस्ट फोक या क्लासिकल फॉर्म में म्यूजिक, डांस और थिएटर परफॉर्मेंस करता है, ओके, पर किसमें होना चाहिए? फोक या क्लासिकल फॉर्म में म्यूजिक, डांस और थिएटर परफॉर्मेंस करता है और उसका कंसिडरेशन पर परफॉर्मेंस 1,50,000 और लेस है तो उसको EXEMPTION मिलेगा। इंडिया का कोई भी आर्टिस्ट जो फोक या क्लासिकल में म्यूजिक, डांस और थिएटर परफॉर्मेंस करता है और उसका कंसिडरेशन 1.5 लाख से नीचे या 1.5 लाख तक है तो EXEMPTION मिलेगा। एक्सेप्शन है service as a brand ambassador. लेकिन ये फोक या क्लासिकल में अगर वो एज अ ब्रांड एम्बेसडर है, ओके, कोई कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर है और वो फोक डांस कर रहे हैं, क्लासिकल डांस कर रहे हैं, म्यूजिक वगैरह, तो फिर वहां EXEMPTION नहीं मिलेगा। तो यहाँ दो बातें ख्याल रखना, ये EXEMPTION पूरा नहीं है, पर परफॉर्मेंस अमाउंट 1.5 लाख या उससे कम होगी, 1,50,000 और लेस होगा तो EXEMPTION मिलेगा। ओके, अगर उससे ज्यादा होगी तो taxable. Next, if you provide the service as a brand ambassador then fully taxable, no exemption. And this is only for folk or classical. That means if you okay uh, performance dance in other form, other form means western form of, uh, western dance, music etc. Okay, तो वो केस में यहाँ पे आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। स्पेसिफिकली फोक या क्लासिकल होना चाहिए। चलो दूसरा यहाँ पे समझ लो, एडमिशन बाय।
सर्विस एडमिशन, एडमिशन यानी टिकट चार्जेस, यहाँ लिख दो टिकट चार्जेस, टिकट चार्जेस। अब टिकट में देखो एंटरटेनमेंट इवेंट, मतलब अगर आप सर्कस जा रहे हो, टिकट लग रही है, dance, theatrical performance, award function, concert, pageant, musical performance, non recognise sporting event में जा रहे हो, या रिकॉग्नाइज स्पोर्टिंग इवेंट में जा रहे हो, या प्लानिटोरियम में जा रहे हो, अगर ये आपको कोई मेमोरी टेक्निक बना के याद होता है तो अच्छी बात है। अगर आप यहाँ पे जा रहे हो और इसके ticket charges okay less than 500 होगा, आई रिपीट ओके, तो इसके टिकट चार्जेस आपके ओके 500 से कम होगा तो वो केस में आपको EXEMPTION मिल जाएगा। एक जस्ट मिनट बेटा, जस्ट मिनट, एक, एक मिनट है, यहाँ पे लेस देन और इक्वल टू कर देना, लेस देन और इक्वल्स टू की वर्डिंग है, 500 के ऊपर नहीं होना चाहिए, यहाँ लेस देन और इक्वल टू कर दो। तो अगर लेस देन और इक्वल टू 500 से कम टिकट होगी तो उस टिकट पे जीएसटी नहीं आएगा, उस टिकट पे जीएसटी नहीं आएगा अगर यहाँ के एंट्री टिकट्स लग रही है। लेकिन अगर अमाउंट कोई टिकट का 500 रुपए के ऊपर है तो वो केस में आपका, अ, टैक्सेबल हो जाएगा। एंट्री टू प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट्स, मतलब आप ताजमहल जा रहे हो, अजंता एलोरा जा रहे हो, लाल किला जा रहे हो, कोई प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है और उसकी टिकट है तो उसकी टिकट जो है यहाँ पे फुल्ली एग्जाम्प्ट रहेगी। ओके, ध्यान रहे, प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट होगा, अरे जस्ट मिनट, हाँ सुनिए, तो प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट होगा तो उसकी टिकट फुल्ली एग्जाम्प्ट रहेगी, फुल्ली, फुल्ली एग्जाम्प्ट रहेगी, वहाँ 500 का क्राइटेरिया एप्लीकेबल नहीं है। और अगर museum, national park, wild life sanctuary, tiger reserve, zoo यहाँ जा रहे होगे तो फुल्ली एग्जाम्प्ट रहेगा, यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है। और एक EXEMPTION, ट्रेनिंग और coaching in recreational activity, activity relating to art और culture by an individual. India का कोई भी इंडिविजुअल, पढ़ा लिखा हो, अनपढ़ हो, कुछ भी हो, कोई भी इंडिविजुअल, इंडिविजुअल आर्ट और कल्चरल फॉर्म में जो रिक्रिएशनल एक्टिविटी है, ट्यूशंस लेता है, डांस का ट्यूशंस ले रहा है, पेंटिंग क्लासेस ले रहा है, कल्चर मेकिंग ले रहा है, व्हाट एवर आर्ट और कल्चर फॉर्म में वो ट्यूशन क्लासेस ले रहा हो, और इंडिया का कोई भी इंडिविजुअल हो और वो रिक्रिएशनल एक्टिविटी ले रहा हो, तो वो केस में उसके ऊपर टैक्स नहीं आएगा।
ये एरिया जो है ध्यान रखना, बहुत से लोग ये एरिया जो है डांस क्लास ले लिया उसका रेवेन्यू बता दिया, पेंटिंग क्लास ले लिया उसका रेवेन्यू बता दिया, ओके, कोई यहाँ पे ऐसा क्लास जो कल्चरल आर्टिस्टिक है, ओके, मैं भाई, अ, मट्टी के बर्तन बनाना उसका क्लास ले लिया, ओके। तो ऐसे केस में कोई भी इंडिविजुअल अगर, पर वो इंडिविजुअल होना चाहिए, और कोई भी इंडिविजुअल अगर इस टाइप के क्लासेस ले, अनपढ़ हो या कोई भी हो, ओके, उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। ओके, यहाँ पे ऐसा करना गलत है, पर लोग प्लानिंग करते हैं। लोग क्या करते हैं कि उनकी जो ब्लैक मनी की इनकम है, ओके, तो घर पे वाइफ ने पेंटिंग क्लासेस ले लिए, मदर ने ये क्लासेस ले लिए, ओके, उसने वो क्लासेस ले लिए, किसी ने एम्ब्रॉयडरी क्लासेस ले लिए, तो ऐसे केस में बता देते हैं और वो वाइट ब्लैक इनकम वाइट कर लेते हैं इसके नाम पे। चलो जो भी, अब गवर्नमेंट को भी पता है, पर गवर्नमेंट ने कहा कि इंडिविजुअल ने दिया तो ये EXEMPTION रहेगा, ओके, रहेगा। फिर, अ, सेकंड, सेकंड वो कहते हैं स्पोर्ट बाय चैरिटेबल एंटिटी। हाँ, स्पोर्ट ट्रेनिंग होगी तो स्पोर्ट ट्रेनिंग अगर चैरिटेबल एंटिटी करती है under section 12 A A B of income tax act, तो उसको EXEMPTION रहेगा। तो ये था बेटा ओके एंटरटेनमेंट रिलेटेड सेक्टर जो मैंने सब कवर कर लिया। पहला क्लासिकल फोक डांस कर लिया, फिर एंट्री टिकट्स वाले सारे कवर कर लिए, और training coaching in recreational activity ये भी हमने यहाँ पे कवर कर लिया। ओके, उसके बाद में एक्सेस टू रोड और ब्रिज यानी टोल चार्जेस, टोल चार्जेस एन्यूटी हो गए या नॉर्मल हो गए, एग्जाम्प्ट है। नेशनल परमिट चार्जेस, तो आपके टोल चार्जेस एग्जाम्प्ट है, नेशनल परमिट चार्जेस एग्जाम्प्ट है। Service by foreign diplomatic mission in India, all service provided by foreign diplomatic mission located in India, तो वो एग्जाम्प्ट रहेगी। ख्याल रहे कि भाई फॉरेन एम्बेसीज है और वो सर्विसेज दे रहे तो वो एग्जाम्प्ट रहेगा। डन। अब आ जाओ गवर्नमेंट सेक्टर में, अब आ जाओ गवर्नमेंट सेक्टर में, ठीक है। अब आप जब गवर्नमेंट सेक्टर में आते हो, हम्म, एक चार्ट जो मैंने यहाँ दिया है, एक चार्ट जो मैंने यहाँ दिया है, और एक जो मैंने क्लास में ऐसे ऐसे ही एक तरीके का चार्ट मैंने क्लास में बना के दिया है, ठीक है। तो मैं जो क्लास में बना के दिया वो चार्ट लेता हूँ, वो ज़्यादा आपके लिए ईजी है और जल्दी कनेक्ट कर पाओगे। और वैसा ही चार्ट मैंने आपको इसमें दिया हुआ है, अ, अपने चार्ट बुक में, पर जो क्लास में बना के दिया है वो लेता हूँ। ओके, किसी को स्क्रीनशॉट बाद में लेना है तो वो ले सकता है, और एक बार बना के देखो। ये सेक्टर का अगर तुम बना लोगे तो आपके most of the government sector के EXEMPTIONS कवर हो जाएंगे, ठीक है। गवर्नमेंट सेक्टर के EXEMPTIONS आपके कवर हो जाएंगे। हाँ, अब थोड़ा मैं आपको ये समझाना चाहूँगा, जस्ट अ मिनट।
जस्ट मिनट बेटा, तो एक चार्ट है, मिल जाए एक मिनट में मिल जाए तो वो ले लेते, जाने दो। हम्म। अब गवर्नमेंट सेक्टर का EXEMPTION क्या है, step by step point wise manner में देख लेते हैं। तो यहाँ गवर्नमेंट सेक्टर का EXEMPTION देखो, service provided by central government, state government, union territory या लोकल अथॉरिटी। इसको मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया, इनकी जनरल एक्टिविटी और इनकी कुछ स्पेशल एक्टिविटी। हाँ, इनकी जनरल एक्टिविटी और इनकी कुछ स्पेशल एक्टिविटी। अब इनकी जनरल और स्पेशल एक्टिविटी में यहाँ पे क्या, तो यहाँ पे पहले मैं इनकी कुछ स्पेशल एक्टिविटी बता देता हूँ। ये नाम मैंने दी है, तो स्पेसिफिक सर्विसेज या स्पेशल एक्टिविटी। अब यहाँ पे EXEMPTION पढ़ते वक्त आपको क्या इंटरप्रिटेशन होगा, EXEMPTION पढ़ते वक्त ये इंटरप्रिटेशन होगा कि अगर गवर्नमेंट ये सर्विसेज देती है तो वो केस में टैक्स आएगा और वो फॉरवर्ड चार्ज में आएगा। बोलो, ये स्पेशल एक्टिविटी में गवर्नमेंट अगर सर्विसेज देती है तो टैक्स आएगा और वो यहाँ पे फॉरवर्ड चार्ज में आएगा। सबसे पहले तो गवर्नमेंट कहती है यहाँ पे services supplied by department of post, department of post की services, I repeat, department of post की सर्विसेज टैक्सेबल होगी। पर उसमें उन्होंने दो बाइफर्गेशन की है, अगर सारे EXEMPTION आप एक साथ पढ़ लेते हो तो। पहला, डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट की सर्विसेज जो टैक्सेबल रहेगी उसमें ओके, यहाँ पे कुछ एग्जाम्प्ट रहेगी, कुछ टैक्सेबल होगी। क्या एग्जाम्प्ट रहेगी? जो उनकी बेसिक सर्विसेज है, तो सीरियल नंबर 24 सी में post card, inland letter, book post और ऑर्डिनरी पोस्ट जहां वेट लेस देन 10 ग्राम है, यानी कोई इन्वॉल्व वगैरह ऑर्डिनरी पोस्ट है जहां वेट 10 ग्राम से नीचे है, तो अगर ये बेसिक सर्विसेज है तो वो एग्जाम्प्ट रहेगी, पर इसके अलावा डिपार्टमेंट की सारी सर्विसेज टैक्सेबल होगी। All other services like speed post, जो department of post speed post service दे रहा है, express parcel post, life insurance और एजेंसी सर्विसेज एक्सेट्रा, ओके, वो टैक्सेबल हो जाएगा। दूसरा, अभी उन्होंने एक और ऐड किया है और इसमें ऐड किया है यहाँ पे एक एक्सेप्शन जो अभी का अमेंडमेंट है, okay, services by ministry of railway, okay, services by ministry of railway, ministry of railway, railway bracket में इंडियन रेलवे, ब्रैकेट में इंडियन रेलवे। तो अब जो है यहाँ पे ओके, तो इंडियन रेलवे कोई भी सर्विसेज देगी, आई रिपीट, इंडियन रेलवे कोई भी सर्विसेज देगी तो ये फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल होगा। Okay, any services by Indian railway, okay, ये पढ़ के जाना, any services by Indian railway, तो नाउ वो टैक्सेबल होगा और वहां रिवर्स चार्ज भी नहीं, वहां फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल होगा। तो आपके चार्ट में ये ऐड कर देना, इंडियन रेलवे वाला, पोस्ट वाला होगा आपके चार्ट में, इंडियन रेलवे वाला होगा तो अच्छी बात है, नहीं तो आपको ये ऐड करना पड़ेगा जो मैंने रेगुलर क्लास में चार्ट बनवा के दिया था। उसके बाद में गवर्नमेंट की services in relation to aircraft या वेसल हो, इनसाइड और outside the precincts of port और एयरपोर्ट। पोर्ट और एयरपोर्ट पे गवर्नमेंट कोई भी सर्विसेज शिप को या एयरक्राफ्ट को देती है तो वो टैक्सेबल होगा। और गवर्नमेंट की गुड्स या passenger transport service subject to exemption of transport sector, तो गवर्नमेंट की अगर गुड्स और पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सर्विस होगी और वो ट्रांसपोर्ट सेक्टर में EXEMPTION नहीं किया होगा तो उस पर भी टैक्स आएगा। तो all above services supplied by government या local authority to any person, मतलब किसी को भी दिया हो, पब्लिक को दिया हो, बिजनेस एंटिटी को दिया हो, are taxable and these services are taxable under forward charge. These services are taxable under forward charge. इसलिए मैंने इसको स्पेशली कर दिया, इसलिए स्पेशल किया कि ये गवर्नमेंट की सर्विसेज पोस्ट की कुछ सर्विसेज को छोड़कर, अभी इंडियन रेलवे की सारी सर्विसेज, वेसल और एयरक्राफ्ट से रिलेटेड सर्विसेज या गुड्स और पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सर्विस जहां जहां टैक्सेबल है, ओके, ये सर्विसेज गवर्नमेंट की टैक्स आएगा और वो फॉरवर्ड चार्ज में आएगा, वो फॉरवर्ड चार्ज में आएगा, यहाँ कोई रिवर्स चार्ज नहीं होगा। किसी को भी सर्विस दे, पब्लिक को दे, छोटे बच्चे को दे तो भी जीएसटी है। स्पीड पोस्ट, स्पीड पोस्ट छोटे बच्चे को दे या passenger transport AC class first class railway में छोटे बच्चे को दे तो भी आएगा, तो भी आएगा। इन सिंपल वर्ड ये देखा हमने, इसलिए मैंने इसको अलग ही कर दिया। इसके अलावा अब मैंने गवर्नमेंट को जनरल, जनरल सर्विसेज में अब इसके अलावा ये अलग ही कर दिया। अब गवर्नमेंट की जनरल सर्विस, इसके अलावा गवर्नमेंट की सर्विसेज मतलब जो जनरल सर्विसेज है, पब्लिक सर्विसेज है, अगर service supply to general public, public को दिया तो वो एग्जाम्प्ट रहेगी। इन शॉर्ट जब आप EXEMPTION पढ़ते हो तो EXEMPTION आता है, ऐसा आता है, all services by the government is exempt, ऐसा आता है, all services by the government is exempt except this and this, okay, except this and this. तो पहला थॉट ये आना चाहिए कि all services supplied by government या local authority exempted. Okay, even though service supplied by government or local as a public authority is covered by definition, okay.
Is covered in the definition of business but exempted. In short मेरा ये कहना है कि गवर्नमेंट ने कोई भी सर्विसेज दी जनरल पब्लिक के लिए दी, एग्जम्प्ट होगी, एग्जम्प्ट होगी एक्सेप्ट दिस, ये जो स्पेशल लिया और दिस। अब दूसरी वाली क्या है जनरल में, अगर service supply to business entity होगी, यानी ओके, ये सर्विसेज को छोड़ के दो लोगों को वो सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं, पब्लिक को और बिजनेस वाले को। अगर सर्विसेज पब्लिक को होगी तो सारी सर्विसेज एग्जम्प्ट है, लेकिन अगर सर्विसेज बिजनेस एंटिटी को होगी, सुनिएगा, अगर सर्विसेज बिजनेस एंटिटी को होगी और वो सर्विसेज जो बिजनेस एंटिटी को दिया गया, okay, supply to business entity are taxable, तो आपको याद होगा कि अगर गवर्नमेंट बिजनेस एंटिटी को सर्विस दे रहा है तो रिवर्स चार्ज में बिजनेस एंटिटी टैक्सेबल होगा, रिवर्स चार्ज में बिजनेस एंटिटी टैक्सेबल होगा, वो सर्विस टैक्सेबल होगी और रिवर्स चार्ज में बिजनेस एंटिटी टैक्सेबल होगा। और उसमें भी अगर आपको रिवर्स चार्ज का चार्ट याद होगा, रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी होगी, तो renting of immovable property registered को दिया तो आरसीएम है और अनरजिस्टर्ड को दिया तो फॉरवर्ड चार्ज है, फॉरवर्ड चार्ज है। तो इसको कैसे पढ़ना है ये चार्ट को, all services by the government exempt except this to business entity. कोई भी सर्विस बिजनेस एंटिटी को दिया तो टैक्सेबल है, ओके, जहां तक देखा जाए आरसीएम में, और रेंटिंग में रजिस्टर्ड को दिया तो रिवर्स और अनरजिस्टर्ड को दिया तो फॉरवर्ड। और ये जो स-, चार सर्विसेज है जिसमें आप इंडियन रेलवे ऐड हो गया है, तो ये जो सारी सर्विसेज है ये फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल होगा। ये समझा क्या बेटा आपको? ये समझा होगा तो चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये चार्ट का आधा पार्ट है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, इसको फिर आगे बढ़ाते हैं। यहां तक समझा होगा तो फटाफट वन टाइप करो, यहां तक समझा होगा तो फटाफट वन टाइप करो। डन, ले लिया स्क्रीनशॉट। अब ये चार्ट बना के देखना, अगर आपके पास ऑलरेडी बनाया हुआ चार्ट है तो सिर्फ उसमें इंडियन रेलवे वाला ऐड कर देना। चलो अब ये चार्ट को यहाँ पे और आगे बढ़ाते हैं। मैंने आपको पहले कहा कि जब EXEMPTION पढ़ते हो तो मास्टर EXEMPTION क्या है और उसमें जो कवर्ड नहीं है तो अलग से क्या EXEMPTIONS दिए इन्होंने। तो other EXEMPTION service provided by government या लोकल अथॉरिटी, तो और, और EXEMPTION क्या दिए है, तो इसको मैंने तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है। पहला जो गवर्नमेंट सेक्टर को दिया है, यानी सर्विस प्रोवाइडेड बाय गवर्नमेंट और लोकल अथॉरिटी, टर्नओवर बेस और वैल्यू बेस EXEMPTION। मतलब अगर गवर्नमेंट ने सर्विस दिया और वो सर्विस बिजनेस एंटिटी को दिया और जो बिजनेस एंटिटी को सर्विस दिया उसका aggregate turnover of preceding financial year below threshold होगा, तो ऐसे केस में करंट ईयर में इस बिजनेस एंटिटी को जो भी सर्विस दिया वो यहाँ पे टैक्सेबल नहीं होगा, वो एग्जम्प्ट होगा। जस्ट लाइक ए लॉयर, जैसे लीगल सर्विस ऐसे बिजनेस एंटिटी को दिया जिसका टर्नओवर बिलो थ्रेशोल्ड है इन प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर तो एग्जम्प्ट है, वैसे गवर्नमेंट को दिया है। अगर मैंने किसी छोटे बिजनेस एंटिटी को दिया होगा गवर्नमेंट सर्विस गवर्नमेंट ने सर्विस दिया होगा, छोटे बिजनेस एंटिटी को दिया है, मानते हैं कि बिजनेस एंटिटी को दिया तो रिवर्स चार्ज लगता है, बिजनेस एंटिटी को दिया तो रिवर्स चार्ज लगता है, पर जो बिजनेस एंटिटी को दिया उसका aggregate turnover proceeding financial year में अगर बिलो थ्रेशोल्ड होगा तो वो केस में जीएसटी नहीं आएगा, एग्जाम। लेकिन ये EXEMPTION स्पेशल केस में अप्लीकेबल नहीं है और रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी में अप्लीकेबल नहीं है। मतलब क्या? मतलब अगर आपकी बिजनेस एंटिटी ओके ये सर्विसेज यानी ये सर्विसेज ये जो हमारी स्पेशल एक्टिविटी है और ये चार सर्विसेज इंक्लूडिंग इंडियन रेलवे, अगर ये चार सर्विसेज बिजनेस एंटिटी को दिया तो वो केस में टैक्स आएगा और फॉरवर्ड चार्ज में गवर्नमेंट देगी, फॉरवर्ड चार्ज में गवर्नमेंट देगी। या रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी है और अनरजिस्टर्ड को दिया तो फॉरवर्ड चार्ज में गवर्नमेंट देगी। यानी ये जो हमने दिया कि भाई छोटे बिजनेस एंटिटी को सर्विस दिया तो EXEMPTION मिलेगा, ओके छोटा मतलब जिसका एग्रीगेट टर्न और प्रोसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में बिलो बिलो थ्रेशोल्ड है तो EXEMPTION मिलेगा। तो ये जो हमारा स्पेशल केसेस वाला क्लॉज है या हमारा रेंटिंग वाला क्लॉज है यहाँ वो अप्लीकेबल नहीं होगा। ओके, और ये छोटे बिजनेस एंटिटी को दिया तो फॉरवर्ड चार्ज में जीएसटी आएगा। दूसरा दूसरा वैल्यू बेस, अगर आपकी इनवॉइस की वैल्यू, अगर आप गवर्नमेंट ने यानी गवर्नमेंट जो सर्विस दे रहा है और उसकी invoice value up to rupees five thousand होगी तो उसको EXEMPTION मिल जाएगा। छोटे बिल के, छोटा बिल यानी अप टू फाइव थाउजेंड होगा तो उसको EXEMPTION मिल जाएगा। लेकिन ये फाइव थाउजेंड वाला EXEMPTION स्पेशल केसेस में अप्लीकेबल नहीं है। मतलब मतलब अगर गवर्नमेंट स्पीड पोस्ट सर्विस दे रहा है और पचास रुपए का भी बिल बना तो भी जीएसटी आएगा। अगर वो ट्रांसपोर्टेशन सर्विस दे रहा है और एसी टिकट अगर हजार रुपए की होगी तो भी जीएसटी आएगा। इन शॉर्ट ये ओके स्पेशल जो केसेस है तो ये जो five thousand rupees पर इनवॉइस वैल्यू वो स्पेशल केस में अप्लीकेबल नहीं होगा। चलिए ये गवर्नमेंट सेक्टर के टर्नओवर बेस और वैल्यू बेस EXEMPTION हमने देखे। उसके बाद में registration testing certification base exemption, okay यानी अगर आपको कोई भी फीस लगती है for registration under any act, जैसे मोटर व्हीकल एक्ट में रजिस्ट्रेशन फीस लग गई आपके कार की वगैरह, किसी भी एक्ट में अगर आपको रजिस्ट्रेशन फीस लगती है तो उस रजिस्ट्रेशन फीस पे जीएसटी नहीं आएगा। ओके, या आपको पैसा गवर्नमेंट को देना पड़ेगा, गवर्नमेंट आपको रजिस्ट्रेशन का पैसा लेती है तो उस रजिस्ट्रेशन पे जीएसटी नहीं आएगा। Government testing, calibration, safety check, okay या certification for protection of safety of worker, consumer या पब्लिक ऑफ एट लार्ज, मतलब फायर फायर सेफ्टी का गवर्नमेंट आप ओके चेक करवाती है, फूड टेस्टिंग करवाती है, कैलिब्रेशन वगैरह करवाती है, तो गवर्नमेंट उसका जो पैसा लेगी उसके ऊपर टैक्स नहीं आएगा। उसके बाद में service by of issuance of passport, passport का पैसा गवर्नमेंट लेती है, वीजा, ड्राइविंग लाइसेंस, बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट का पैसा गवर्नमेंट लेगी, उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, EXEMPTION मिलेगा। और गवर्नमेंट सेक्टर के कुछ अदर इंपॉर्टेंट EXEMPTIONS, ओके अगर गवर्नमेंट नेचुरल रिसोर्सेज के राइट्स दे रही है okay to farmer for agriculture purpose, okay natural resources के राइट्स दे रही है टू एग्रीकल्चर पर्पस, तो ऐसे केस में वो जो गवर्नमेंट रॉयल्टी लेगी उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। Service provided by one department of government या one local authority to another department of government और लोकल अथॉरिटी, तो ओके जीएसटी नहीं आएगा। पर एक्सेप्शन हमारी जो स्पेशल केसेस है वहाँ जीएसटी आएगा, लेकिन वो हमारी ओके यहाँ पे ये जो स्पेशल केसेस है इसको छोड़ के अगर एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट दूसरे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को या एक लोकल अथॉरिटी दूसरे लोकल अथॉरिटी को सर्विस दे रहा है तो वो केस में EXEMPTION मिल जाएगा। उसके बाद में merchant over time charges charge by custom department for inspection of cargo, तो वो जो है उसके ऊपर EXEMPTION मिल जाएगा। और liquidated damages charge by non performance of contract, बहुत सी बार गवर्नमेंट आपको कॉन्ट्रैक्ट दे रही है रोड कंस्ट्रक्शन का, ये या वो जो भी कॉन्ट्रैक्ट दी है दिया गवर्नमेंट ने और आपने वो परफॉर्म नहीं किया तो गवर्नमेंट आपके ऊपर चार्जेस लगाती है, वो चार्जेस जो लिक्विडेटेड डैमेजेस गवर्नमेंट लगाती है तो उसको ओके यहाँ पे EXEMPTION मिल जाएगा, उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। तो चलिए ये जो सेकंड वाला पार्ट है इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो और कोशिश करना ओके बुक में से पढ़कर एक बार ये चार्ट बना लो, इसके बाद एग्जाम तक पढ़ने की ज़रूरत आपको बुक में से नहीं होगी, चार्ट से ही होगी। तो I have tried my best कि ये जो इतने सारे EXEMPTIONS है मैंने यहाँ एक चार्ट में कवर करने की कोशिश की है। इसका अगर आपके पास चार्ट होगा तो अच्छी बात है, नहीं होगा तो स्क्रीनशॉट निकाल लो इसका, नहीं होगा तो स्क्रीनशॉट निकाल लो इसका। चलो अब आ जाओ यहाँ पे आप गवर्नमेंट सेक्टर के बाद यहाँ कवर करते हैं स्पोर्ट्स सेक्टर। स्पोर्ट्स सेक्टर में एक ही एक EXEMPTION है जिसके ऊपर पूछा जा सकता है, service provided to recognise sport body by individual player, referee, umpire, coach, team manager for participation in a sporting event. मतलब इंडिया के यहाँ पे ये एक पहला EXEMPTION है और ये दूसरा बी वहाँ पे अटैच कर देना, बी वहाँ पे नहीं होगा तो लिख लेना। तो पहला EXEMPTION है इंडिया के कोई भी प्लेयर ने, रेफरी ने, कोच ने, अंपायर ने अगर रिकॉग्नाइज स्पोर्ट बॉडी को for participation in a sporting event, यानी कोई मैच चल रही है जिसमें प्लेयर खेल रहा है, अंपायर खेल रहा है, रेफरी खेल रहा है, ओके रेफरी खेल रहा है, रेफरी है, अंपायर है, तो ऐसे सिचुएशन में जहाँ तक देखा जाए वो जो भी पैसा लेंगे तो वो पैसे पे जीएसटी नहीं आएगा, पर ये सर्विस रिकॉग्नाइज स्पोर्टिंग इवेंट को दिया तो ही EXEMPTION, अगर नॉन रिकॉग्नाइज स्पोर्टिंग इवेंट को दिया तो टैक्सेबल होगा। ओके, तो रिकॉग्नाइज स्पोर्टिंग इवेंट आपके रेगुलर बुक में मैंने एक लिस्ट दी थी, जैसे Indian Olympic Association, Sport Authority of India, ऐसे ओके मैंने लिस्ट ऑफ एसोसिएशन दिया था। ओके, तो क्या वो लिस्ट पढ़नी पड़ेगी? नहीं, आपको सिर्फ मैं कह दूं कि अगर इंडियन स्पोर्ट एसोसिएशन या ओलंपिक वगैरह आता है तो ऐसे केस में आपने खुद नहीं मान लेना कि रिकॉग्नाइज स्पोर्टिंग इवेंट है, और उसको अगर प्लेयर, रेफरी, अंपायर ने सर्विसेज दिया तो वो केस में यहाँ पे EXEMPTION मिल जाएगा।
दूसरा ख्याल रहे ये लिस्ट पढ़ के जाना, क्योंकि प्लेयर, रेफरी, अंपायर, कोच और टीम मैनेजर इनको EXEMPTION है। समझ लो कोई कमेंटेटर है, सिलेक्टर है, ओके कमेंटेटर है समझ लो, सिलेक्टर है समझ लो, या फिर ओके यहाँ पे आ, कोई दूसरा कोई पर्सन होगा रादर देन दिस, तो वो केस में टैक्सेबल होगा। ओके सॉरी सॉरी सॉरी, बी मैंने लिया हुआ है, ये यहाँ पे लिया हुआ है, बी बी मैंने लिया है, या एक रिकॉग्नाइज स्पोर्ट बॉडी ने दूसरे रिकॉग्नाइज स्पोर्ट बॉडी को सर्विसेज दिया तो वो केस में EXEMPTION मिलेगा। नाउ कंस्ट्रक्शन सेक्टर के ये EXEMPTION में, इसमें ये वाला EXEMPTION अच्छे से पढ़ के जाना। Original work for single residential unit, अगर कोई सिंगल रेसिडेंशियल यूनिट का ओरिजिनल कंस्ट्रक्शन, इरेक्शन, इंस्टॉलेशन, मतलब आप अपना खुद का घर बांध रहे हो और खुद का घर बांधने के लिए कंस्ट्रक्शन, इरेक्शन, इंस्टॉलेशन सर्विस लिया जिसमें प्योर लेबर कॉन्ट्रैक्ट होना चाहिए, गुड्स इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट नहीं होना चाहिए, और आप अपना खुद का घर बांध रहे हो जो कॉम्प्लेक्स का पार्ट नहीं है, जो कोई स्कीम का पार्ट नहीं है, तो उसको EXEMPTION दिया गया। उसके बाद में अगर आप मिसलेनियस सेक्शन में आते हो तो transfer of going concern, transfer of going concern मतलब अगर आप अपना बिजनेस बेच रहे हो या फिर अभी ओके एक्विजिशन हो रहा है, आपने बिजनेस किसी को बेच दिया, कोई एक्विजिशन कर रहा है 100 करोड़, 200 करोड़, 500 करोड़, ओके तो पेटीएम ने अपना बिजनेस बेच दिया ओके 5000 करोड़ का, तो इन शॉर्ट कोई भी अपना गोइंग कंसर्न बिजनेस या उसका कोई भी पार्ट बेचता है तो उसका जो भी कंसिडरेशन मिलेगा उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। Next, organisation of business exhibition outside India होगा। ओके, कोई अगर इंडियन कंपनी इंडिया के बाहर दुबई में हो, साउथ अफ्रीका में हो, कोई एग्जीबिशन यहाँ पे ऑर्गेनाइज कर रही है जिसके चार्जेस ले रही है तो उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। नेक्स्ट बेटा ये वाला EXEMPTION, ओके थोड़ा अच्छे से पढ़ के जाना। ओके, ये EXEMPTION में स्पेशली आरडब्ल्यू मेंबर्स और एक्सेट्रा। जैसे ये EXEMPTION क्या है कि सर्विस बाय अनइनकॉर्पोरेटेड बॉडी या रजिस्टर्ड Non-profit एंटिटी, ओके अगर ये सर्विस अपने ही मेंबर को दे रही है by way of common reimbursement expenses या शेयर कंट्रीब्यूशन, तो वो केस में EXEMPTION रहेगा जिसमें ट्रेड यूनियन वगैरह आती है। ये वाला पार्ट जो है ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। ओके, और यहाँ पे ये एरिया में एक छोटा बड़ा क्वेश्चन आ सकता है। वो क्वेश्चन क्या आ सकता है तो देखिए, अगर हाउसिंग सोसाइटी होगा या आरडब्ल्यूए होगा, आरडब्ल्यू मतलब रेसिडेंट रेसिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन लिखना होगा, तो अगर हाउसिंग सोसाइटी अपने मेंबर को मंथली मेंटेनेंस चार्जेस लगा रही है, सुनिएगा, हाउसिंग सोसाइटी अपने मेंबर को मंथली मेंटेनेंस चार्जेस लगा रही है, अगर वो monthly maintenance charges for common expenses हो गए, कॉमन एक्सपेंसेस के मंथली मेंटेनेंस चार्जेस हो गए और हाउसिंग सोसाइटी अपने मेंबर को लगा रही है, तो 7500 तक वो EXEMPTION रहेगा। Okay, per member per unit, I repeat, per member per unit 7500 तक EXEMPTION रहेगा। लेकिन अगर ये अमाउंट 7500 के ऊपर होगा तो टोटल टैक्सेबल होगा। लेट्स टेक एग्जांपल, ये अमाउंट जो है ये आपका टोटल यहाँ पे नाइन थाउजेंड है। अगर टोटल 9000 है तो वो केस में टोटल यहाँ पे टैक्सेबल ओके किया जाएगा, तो टोटल टैक्सेबल किया जाएगा। उसके बाद में बेटा यहाँ नेक्स्ट कुछ क्लैरिफिकेशन है। क्लैरिफिकेशन है कि ये 7500 तक EXEMPTION रहेगा। हाँ, अब कभी-कभी क्या होगा कि रेसिडेंशियल वेलफेयर सोसाइटी है, समझ लो कुछ मेंबर का यहाँ पे मंथली कंट्रीब्यूशन 7500 के ऊपर जा रहा है, पर इनका एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख से नीचे है। अगर उनका एग्रीगेट टर्नओवर 20 लाख से नीचे है तो फिर, अ, उन, वो हाउसिंग सोसाइटी को रजिस्ट्रेशन लेने की ज़रूरत नहीं है और वो केस में जीएसटी नहीं लगाएगी, इवन दो कुछ मेंबर का यहाँ पे मंथली मेंबरशिप जो है 7500 जा रहा है। ओके, उसके बाद में ख्याल रहे आई ओके, ये अगर टैक्स लगा रही है आरडब्ल्यू तो वो आईटीसी भी लेगी फॉर इनपुट्स और कैपिटल गुड्स। ये जो लिमिट देखी जाएगी for each residential apartment own by him, समझ लो मैं उस हाउसिंग सोसाइटी में मेरे दो यहाँ पे अपार्टमेंट्स है, तो दो अपार्टमेंट्स मिला के 7500 होगा क्या? नहीं, ईच अपार्टमेंट के लिए 7500 मिलेगा। तो अगर उस सोसाइटी में मेरे नाम पे दो रेसिडेंशियल अपार्टमेंट हो गए तो वो केस में मुझे 7500 और 7500 दोनों अलग-अलग मिलेगा। उसके बाद में नेक्स्ट जो है यहाँ पे अमाउंट एक्सीड 7500 होगी तो टोटल अमाउंट पे टैक्स लाया जाएगा, टोटल अमाउंट पे ओके टैक्स लाया जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे जो है ओके और एक EXEMPTION जो आपने पढ़ना चाहिए और अच्छे से पढ़ के जाना चाहिए, वो EXEMPTION का रेफरेंस यहाँ पे है और वो है यहाँ दिस बेटा, service received from, uh, uh, received from a service provider located in non taxable territory. मतलब अगर सर्विस प्रोवाइडर, ये आईजीएसटी के EXEMPTION है और आईजीएसटी में ये EXEMPTION पढ़ के जाना। अगर सर्विस प्रोवाइडर इंडिया के बाहर है, सुनिएगा, अगर सर्विस प्रोवाइडर इंडिया के बाहर है और लेने वाला ओके इंडिया में गवर्नमेंट होगा या ओके एनी इंडिविजुअल होगा अदर देन फॉर बिजनेस, यानी सर्विस लेने वाला यहाँ पे गवर्नमेंट होगा, सुनिए सर्विस लेने वाला अगर गवर्नमेंट होगा या कोई सर्विस लेने वाला individual other than for business ले रहा होगा तो ओके इवन दो वो सर्विस इंपोर्ट होगी पर गवर्नमेंट लेगा तो एग्जाम, या कोई इंडिया का इंडिविजुअल लेगा अदर देन फॉर बिजनेस लेगा तो वो एग्जाम्प्ट होगा। दूसरा, अगर सर्विस चैरिटेबल एंटिटी लेती है जो रजिस्टर अंडर सेक्शन 12AA या 12AB भी ऐड कर देना ऑफ इनकम टैक्स एक्ट, तो वो केस में यहाँ पे EXEMPTION रहेगा। और तीसरा ओके अगर रिसिपिएंट नॉन टैक्सेबल टेरिटरी में है, I repeat recipient non taxable territory में है तो वो ओके सप्लायर भी नॉन टैक्सेबल टेरिटरी में है और रिसिपिएंट भी नॉन टैक्सेबल टेरिटरी में है, दोनों पार्टी इंडिया के बाहर है। ओके दोनों पार्टी अगर इंडिया के बाहर होगी पर सर्विस इंडिया में होगा तो भी वो एग्जाम्प्ट रहेगा अगर दोनों पार्टी इंडिया के बाहर होगी तो। देखो अगर सर्विस इंपोर्ट होती है बाहर से इंडिया में, प्रोवाइडर इंडिया के बाहर है, गवर्नमेंट लेता है तो exempt, individual other than for business लेता है तो एग्जाम्प्ट, यानी पर्सनल पर्पस के लिए लेता है तो सर्विस एग्जाम्प्ट रहेगी इवन दो वो इंपोर्ट सर्विस मानी जाएगी। उसके बाद में चैरिटेबल एंटिटी कोई भी सर्विस लेती है तो वो भी एग्जाम्प्ट रहेगा। और अगर रिसिपिएंट इंडिया के बाहर है और प्रोवाइडर भी इंडिया के बाहर है, दोनों पार्टी इंडिया के बाहर है तो एग्जाम्प्ट रहेगा। लेकिन इसका एक्सेप्शन क्या है, तो इसका एक्सेप्शन ये है ओके कि O I D A R service provider, I repeat, अगर O I D R service provider India के बाहर है ओके, तो अगर सेक्शन 14 ऑफ IGST एक्ट आपको याद होगा तो सेक्शन 14 ऑफ IGST एक्ट में मैंने ये पढ़ाया था कि O I D R service provider India के बाहर होगा और वो एनटीओआर को सर्विस दे रहा होगा, आई रिपीट एनटीओआर को सर्विस दे रहा होगा तो वो केस में टैक्स आएगा और वो केस में टैक्स जो है ओके वो बाहर वाला OIDR सर्विस प्रोवाइडर इंडिया में देगा, इसलिए उसका एक्सेप्शन OIDR सर्विस प्रोवाइडर था। दूसरा एक एक्सेप्शन और था, okay, foreign shipping company, I repeat, okay, foreign shipping company अगर इंडियन इंपोर्टर को सर्विस दे रही है तो वो भी एक्सेप्शन था, वो टैक्सेबल है, पर वो हटा दिया गया है और उसको EXEMPTION दे दिया गया है। इसलिए सेकंड वाला exception foreign shipping company transportation service importer को देती है तो वो सिचुएशन में एक्सेप्शन में था, वो टैक्सेबल था, अब उसको हटा दिया गया है। और क्योंकि वो डबल टैक्सेशन क्रिएट कर रहा था, क्योंकि कस्टम में भी हम ओके फ्रेट चार्जेस ऐड करते हैं, तो वो केस में उसको हटा के EXEMPTION दे दिया गया है। अभी फिलहाल एक ही एक्सेप्शन है। दूसरा आपके एग्जाम के लिए टूर ऑपरेटर वाला जो मैंने रेगुलर क्लास में आपको पढ़ाया वो पढ़ के जाना, मैं आपको समझा देता हूँ। देखो अगर इंडियन टूर ऑपरेटर, सुनिएगा, इंडियन टूर ऑपरेटर अगर सर्विस दे रहा है और वो Indian tour operator service India के बाहर दे रहा है टू फॉरेन टूरिस्ट और वोनली इंडिया के बाहर दे रहा है, अगर फॉरेन टूरिस्ट को वोनली इंडिया के बाहर दे रहा है तो वो एग्जाम्प्ट रहेगा। लेकिन Indian tour operator foreign tour tourist को पार्टली इंडिया में दे रहा है और पार्टली इंडिया के बाहर दे रहा है, तो जो पार्टली इंडिया में रहेगा वो टैक्सेबल है और जो पार्टली इंडिया के बाहर रहेगा वो एग्जाम्प्ट है। ओके, तो पर इसका डे बेसिस पे आपका कैलकुलेशन किया जाएगा कि कितना पार्टली इंडिया में और कितना पार्टली इंडिया के बाहर है। नाउ ओके, गवर्नमेंट ने इसके डे बेसिस के कैलकुलेशन दिए और वो डे बेसिस के कैलकुलेशन आपको रेगुलर बुक से अच्छे से पढ़ के जाना है, ठीक है। फिर अदर EXEMPTION ये ओके आपको पढ़ना है तो पढ़ लेना, ओके ऐसे कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन इसमें जो है ये वाला पार्ट जो है ओके ये पढ़ के जाना, ये अभी ऐड किया है। तो service provided to government, government को अगर सर्विस प्रोवाइड किया तो क्या EXEMPTION है, तो ये वाला पार्ट थोड़ा पढ़ के जाना। Okay, service provided by fair price shop, मतलब क्या, मतलब यहाँ पे कि जो राशन की शॉप है और जो राशन की शॉप चलाते हैं वो गवर्नमेंट को सर्विस देते हैं और गवर्नमेंट उनको कमीशन देती है, तो राशन की शॉप चलाने वाले को जो कमीशन मिलता है वो एग्जाम्प्ट है। दूसरा, अगर ओके प्योर सर्विस कॉन्ट्रैक्ट होगा या कंपोजिट सप्लाई जिसमें गुड्स एलिमेंट 25% से कम होगा और सर्विस आर्टिकल 243 243 डब्ल्यू की होगी, ओके, और ये सर्विस गवर्नमेंट को दिया तो EXEMPTION है। इस बार उन्होंने एक EXEMPTION ऐड किया है, इस बार अमेंडमेंट में भी मैंने कवर किया था और ये अच्छे से पढ़ के जाना। ओके, कौन सा ऐड किया उन्होंने exemption? Service provided to governmental authority. अगर गवर्नमेंटल अथॉरिटी को सर्विस दिया by way of water supply, public health, okay, sanitary conservancy, solid waste management, slum improvement and upgradation, इस टाइप की सर्विसेज अगर गवर्नमेंटल अथॉरिटी को दिया तो वो केस में EXEMPTION दिया गया है। एक ये वाला EXEMPTION अच्छा है कि गवर्नमेंट के कोई भी ट्रेनिंग प्रोग्राम हो गए, अब जैसे मैं जीएसटी का ट्रेनिंग प्रोग्राम लेता हूँ या कोई भी इंडिया का पर्सन ट्रेनिंग प्रोग्राम ले रहा है और किसके ले रहा है, गवर्नमेंट के, और वो ट्रेनिंग प्रोग्राम में गवर्नमेंट 75% का एक्सपेंडिचर खुद कर रही है यानी सिर्फ 25% एम्प्लॉय पे डाल रही है, 75% या मोर वो एक्सपेंडिचर अगर खुद कर रही है तो वो केस में ओके वो ट्रेनिंग प्रोग्राम पे जैसा जो भी चार्जेस होंगे उसके ऊपर जीएसटी नहीं आया। जैसे मैं बहुत सी बार जीएसटी के प्रोग्राम लेता हूँ जीएसटी डिपार्टमेंट के, जहाँ पूरा खर्चा गवर्नमेंट करती है तो उस वो बिल पे जीएसटी नहीं आता है। तो ये जो हमने देखा, ओके।
बाकी तो ठीक है बेटा, बाकी यहाँ पे जो आपको जितना रीड करना है, हाँ सारे सीबीएसई क्लैरिफिकेशन ये पढ़ के चले जाना, दो दो लाइन में मैंने यहाँ पे अरेंज करके दिए हैं, तो सारे सीबीएसई क्लैरिफिकेशन प्रॉपरली इसको पढ़ के चले जाना है आपको, ठीक है। यहाँ मैंने कवर करके दो दो लाइन में दी है। तो इस तरह से हमारा EXEMPTION का, और एक है बेटा एक exemption renting of residential dwelling, renting of residential dwelling का पूरा चार्ट मैंने EXEMPTION चैप्टर में, okay sorry renting of residential dwelling का पहले इसमें मैंने अच्छे से कवर कर लिया है, ओके, और वो आपको आरसीएम में आएगा तो वो भी हमने अच्छे से कवर कर लिया है। तो यस बेटा, जितने मेन मेन EXEMPTIONS थे वो सारे मेन मेन EXEMPTION मैंने कवर करने की कोशिश की है, ओके। बाकी तो जो बचे हुए EXEMPTIONS थे तो आप अपने रेगुलर बुक से कवर कर लेना। और इस तरह से हमारा यहाँ पे ये चैप्टर एंड होता है और वो था EXEMPTION। दोस्तों मैं आपको यही कहूँगा कि आपके पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, जितने भी रिवीजन लेक्चर्स मैं डाल रहा हूँ जरूर देखिएगा, आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा, बहुत हेल्पफुल रहेगा। सब्जेक्ट से आप फिर से कनेक्ट हो जाओगे और इससे रिलेटेड क्वेश्चनर्स भी मैं ग्रेजुअली अपडेट कर रहा हूँ, ओके। जैसे जैसे मेरे क्वेश्चनर आप पहले सेल्फ पढ़ो, सेल्फ में ही आपको बहुत कुछ समझ जाएगा। अगर आपको सेल्फ में बहुत कुछ नहीं समझा तो मैं ओके अकॉर्डिंगली ग्रेजुअली अपडेट करते रहूँगा जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। ओके, आई होप आपकी पढ़ाई अच्छी चल रही होगी। ऑल द बेस्ट। इस बार आपको कोई भी चांस नहीं छोड़ना है और आने वाले एग्जाम में या इस बार 80 पार। दोस्तों अगर ये रिवीजन आपको अच्छी लगी होगी तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कीजिएगा, आपकी कमेंट्स जरूर दीजिएगा और लाइक जरूर कीजिए। थैंक यू सो मच बेटा।